फेस्टिवल्स का सीज़न शुरू हो चुका है, मिठाइयों का दौर शुरू हो चुका है, दशहरा आने वाला है तो हमने भी सोचा कि आपके लिए कुछ अच्छी सी एक रेसिपी ली, लाई जाए जो इस समय सब लोग सफ़ाई में भी जुटे हुए हैं, देवी जी के व्रत भी चल रहे हैं तो कुछ ऐसी आसान सी रेसिपी लाई जाए जिसे आप आसानी से बना लें। तो नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज केवल तीन इंग्रेडिएंट्स से मैं आपको रेसिपी बनाना बताऊँगी, बेसन की बर्फ़ी बनाएँगे हम और ये तीनों ही चीज़ें आपके घर में होंगी, इस बात की गारंटी है। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, आगे बढ़ने से पहले अगर आपको मेरी कोशिश पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। सबसे पहले बेसन, तीनों चीज़ें आपने देख ली हैं। ताज़ी मलाई है एक कप, एक कप बेसन और पौन कप ली है शक्कर। शक्कर आप घटा बढ़ा सकते हैं, डिपेंड करता है आप कितना मीठा खाते हैं। तो बेसन को सबसे पहले छान लीजिएगा कढ़ाई में और उसके बाद में मलाई को डाल दीजिए। ये काम बस इतना है दोस्तों, है तो घर की चीज़ों से ही बनने वाली चीज़, लेकिन थोड़े पेशेंस वाली चीज़ है, क्योंकि किचन में वैसे भी सबको पेशेंस रखना ही पड़ता है। अच्छा स्वाद चाहिए तो पेशेंस तो रखना ही पड़ेगा। तो मलाई को बेसन में डाल दीजिएगा, बेसन को छान ज़रूर लीजिएगा और उसके बाद में इसको चलाते रहिएगा। सबसे अच्छा तरीका है इस मिठाई को बनाने का कि आप किचन में जब काम कर रहे हैं ना तो एक साइड में चढ़ा दीजिए, दूसरी साइड में अपना काम करते रहिए। मिठाई जब तक आपका काम ख़त्म होगा, चुटकियों में मिठाई बनकर हो जाएगी तैयार। तो ये देखिए, धीमी आंच पर मैंने धीरे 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 इसको मैं भून रही हूँ। जब इसकी धीरे धीरे भुनाई होती है ना तो जो सुगंध आती है मिठाई खाने में, जो टेक्सचर होता है, और मलाई में चूँकि दूध भी होता है तो जो हमारा बेसन होता है ना एकदम से दानेदार हो जाता है। और धीरे धीरे भुनते भुनते ना आप देखते जाओगे, किचन का कमाल यही होता है दोस्तों कि यहाँ पर ना मुझे हमेशा किचन एक लैब जैसी लगती है। जैसे हमने शुरू में बेसन डाला था ना, आप देख रहे थे कैसा पीला पीला था, धीरे धीरे जैसे जैसे भुनता जाएगा इसका कलर, टेक्सचर सब कुछ चेंज होता जाएगा। तो ये देखिए, धीरे धीरे मैं इसको भूनती जा रही हूँ और भुनने के बाद में ये कुछ धीरे ऐसा होता जा रहा है। तो ये जब भुन जाएगा ना पूरी तरह से तो क्या होगा, एकदम क्रम्बल जैसा हो जाएगा। जैसे क्रम्बल होता है ना, एकदम बिखरा बिखरा सा, यही इसकी पहचान है कि जो बेसन है वो जब क्रम्बल जैसा हो जाए एकदम, इट मीन्स कि हमारा, कई बार लोगों को समझ नहीं आ पाता ना कि कब बेसन भुना है, तो ये इसकी पहचान है कि इसका पूरा कलर चेंज हो जाएगा और ये बिल्कुल क्रम्बल जैसा बिखरा बिखरा हो जाएगा। और जब ये क्रम्बल जैसा हो जाएगा तो आपको क्या करना है कि जो शक्कर है उसको एक बीच में गड्ढा बना लीजिएगा और डाल दीजिएगा और दूध लीजिए पौन कटोरी। इसको हम धीरे धीरे बैचेज में डालेंगे। दूध को धीरे धीरे डालने से क्या होगा कि एकदम से जब हम डाल देंगे ना तो कई बार है ना लम्प्स बनने के चांसेस हो जाते हैं। आप धीरे धीरे डालते जाइए, फूलता जाएगा और हम डालते जाएँगे तो इसका जो दाना है ना एकदम बढ़िया दरदरा सा हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया था। अब इस मैं इसको तीन स्टेप्स में डाल रही हूँ। तो अब यहाँ पर हम फिर से दूध डालते हैं, जो हमारा बचा हुआ दूध है। दूध की जगह आप पानी भी ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि दूध ही डालना, लेकिन जो दूध की बात है वो पानी से नहीं आएगी।
तो कंप्रोमाइज़ भैया क्यों करना, जब मिठाई बना ही रहे हैं तो अच्छे से बनाएँ, वो भी बाज़ार से तो कुछ लाना नहीं है। तो ये देखिए अब मैंने क्या किया, जो बचा हुआ दूध था वो भी इसमें डाल दिया। अब इसको आप चलाना शुरू कीजिएगा, अच्छे से चलाइएगा, तब तक चलाना है जब तक कि हमारी जो कढ़ाई है ना वो किनारे, जो हमारा हलवा, जो सॉरी <laughs> हलवा बोल रही हूँ, जो हमारा बर्फ़ी का मटेरियल है वो कढ़ाई को नहीं छोड़ देता। बीच में मैंने इसमें इलायची पाउडर डाला था, ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, नहीं चाहे तो ना डालें। और ये देखिए जब एकदम गाढ़ा जैसा हो जाएगा ना, ऐसा हो जाएगा, यानी कढ़ाई में एकदम इकट्ठा हो जाएगा, तो हमें क्या करना है कि एक आ, कुछ भी आप थाली ले लीजिए, मेरे पास तो बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे वैसे ही बाज़ार में बहुत सस्ती मिलती है, आप ला सकते हो, और इसको डाल दीजिए आप इसमें और इसको अच्छे से कर दीजिएगा सेट। इस तरह से पूरी तरह से सेट कर दीजिए। सेट करने के बाद में थोड़ा ठंडा होने देंगे और फिर मैं पीस काट के आपको दिखाती हूँ कितना मस्त वाला पीस बना है। सिल्वर फॉइल तो लगाना बनता ही है भैया, थोड़ा अच्छा दिखेगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करोगे, है ना। और ये देखिए अब मैं पीस दिखाती हूँ आपको, मर्जी है। देखिए क्या है कि हम ऊपर से कुछ डेकोरेशन कर देते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है और जो मेहमान आते हैं उनको देने में भी हमको अच्छा लगता है। तो ये देखिए अब मैं आपको पीस दिखाती हूँ कितना मस्त वाला बढ़िया वाला पीस बना। ये देखिए शानदार सी बर्फ़ी बेसन की बनकर तैयार है, जिसमें ना घी चाहिए ना हमको बहुत ज़्यादा शक्कर चाहिए, कोई झंझट नहीं है, फटाफट से बन के तैयार हो जाती है। तो इंजॉय कीजिए इस मिठाई को, और पसंद आई है तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए, दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए, फैमिली के साथ में शेयर कीजिए। जल्दी ही मिलते हैं एक अच्छी सी रेसिपी के।